अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और मेरी न्यू वीडियो का वेट कर रहे होंगे। आज मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी के बारे में बताऊंगी। मूवी का स्टार्ट होता है एक उदास बच्चे से जो बहुत ही गमगीन है
और एक विंडो के पास बैठा है, लेकिन उसकी उदासी की वजह बारिश नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक लेडी एक छोटी सी बच्ची को अपने साथ लेकर आ रही है और इसकी गाड़ी में एक बॉक्स भी है जिस पर टॉय का टैग लगा हुआ है। हम देखते हैं कि गाड़ी में बैठी हुई लिटिल गर्ल भी बहुत ज़्यादा उदास है, बट गाड़ी को ड्राइव करती हुई लेडी कहती है कि चलो बाहर आओ, लेकिन वो बाहर निकलने पे अपनी खुशी ज़ाहिर नहीं कर रही होती है। लिटिल बॉय जब गाड़ी से निकलते हुए इस लेडी को देखता है तो उसके फेस पर एक खुशी आ जाती है और वो वहाँ से कहीं जाने लगता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जैसे ही लिटिल गर्ल और गर्ल नीचे उतरती है तो वो एक बिल्डिंग के पास चली जाती हैं। असल में वो बिल्डिंग एक वो एक होटल है जहाँ पर गरीब लोगों के बच्चे रहा करते हैं। इस मूवी का नेम है Umbrella, जो कि हाल ही में रिलीज़ हुई है। इस होटल के वर्कर जब डोर ओपन करती है तो वो उन्हें अंदर आने को कहती है। लेडी ने अपने हाथ में एक बॉक्स उठाया हुआ है और छोटी लड़की के हाथ में Umbrella है। वो जैसे ही किसी कॉरिडोर से गुजरती है तस्वीरों को देखती है और Umbrella को एक स्टैंड में रखती है। आगे बढ़ती ही वो देखती है कि बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं और सारे बच्चे उस बॉक्स के पास आ जाते हैं अपनी अपनी पसंद के टॉयज़ लेने के लिए, और सब बच्चे उस बॉक्स में से अपनी अपनी पसंद के टॉयज़ निकाल लेते हैं और ख़ुशी से उनके साथ खेलने लगते हैं। दूसरी तरफ उस छोटी बच्ची की जब नज़र Umbrella पर पड़ती है तो वो Umbrella वहाँ से गायब हो जाती है। वो सोचने लगती है कि आखिर उस Umbrella को कौन लेके गया होगा। वो फर्श पे देखती है तो उसको पानी के ड्रॉप्स नज़र आते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा होते हैं और वो ड्रॉप्स ऊपर तक जा रहे होते हैं। वो भी उन ड्रॉप्स को फॉलो करती है और ऊपर जाने लगती है। वो एक फ्लोर पर पहुंचती है, लेकिन ड्रॉप्स तो दूसरे वाले फ्लोर पर भी पहुंचे होते हैं, तो वो दूसरे फ्लोर पर पहुंच जाती है। वो जैसे ही स्टेयर्स ख़त्म करती है सामने देखती है वही लिटिल बॉय अलमारी में कुछ रख रहा होता है। लड़की को बहुत गुस्सा आता है और वो उसको Umbrella चोरी करने का इल्ज़ाम देने लगती है और बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगती है। वो उसे पुश करके साइड पर गिरा देती है। जैसे ही वो उस पर ज़ोर लगाती है अलमारी की सारी चीज़ें नीचे गिरकर बिखर जाती हैं और तेज़ आवाज़ क्रिएट होती है। नीचे के लोग जब ऊपर जाते हैं तो देखते हैं कि अलमारी की सारी चीज़ें बिखरी हुई हैं।
अब उस लिटिल गर्ल को Umbrella भी नज़र आ जाती है, जो कि वो लिटिल बॉय लेकर आया होता है। उस लिटिल गर्ल को उस बॉय पर बहुत गुस्सा आता है और वो उससे कहती है कि मुझे Umbrella वापस करो और वो उससे Umbrella ले लेती है। जैसे ही वो उससे Umbrella लेती है, लिटिल बॉय रोना शुरू कर देता है और बहुत ज़्यादा रोता है। उसके आंसू जब नीचे फ्लोर पर गिरते हैं तो कहानी को एक नया मोड़ आ जाता है। हम देखते हैं कि वो लिटिल बेबी येलो कलर की Umbrella के साथ है और उसके साथ उसके फादर हैं। वो अपने फादर के साथ कई सफ़र करता है। बारिश का मौसम बढ़ता चला जाता है, लेकिन वो Umbrella उन दोनों को महफूज रखती है। वो बहुत ही गरीब होते हैं। अपनी भूख प्यास में वो लोगों से खाना मांगते हैं। छोटे बच्चे का दिल करता है कि वो भी अच्छा खाए, लेकिन उसकी किस्मत गवारा नहीं करती। फिर एक दिन कुछ यूँ होता है कि लिटिल बॉय के फादर उसको लेके कहीं जा रहे होते हैं। लिटिल बॉय बहुत खुश होता है कि शायद उसको अच्छा खाना मिलने वाला है। उसके फादर उसको एक बिल्डिंग के पास लेकर आते हैं। लिटिल बॉय समझता है कि इस बिल्डिंग में जाकर उन दोनों को खाना मिलेगा, मगर जैसे ही वो Umbrella को बंद करते हैं तो अपने बेटे को प्यार करने लगते हैं। उनकी आंखों में बहुत हसरत होती है। वो अपना मफलर उतार के अपने बेटे को पहना देते हैं और वहाँ से जाने लगते हैं। लिटिल बॉय खामोशी से, उदासी से उनको देखता है और देखते ही देखते वो वहाँ से चले जाते हैं। लिटिल बॉय बहुत ज़्यादा भूखा होता है और उसको बहुत ज़्यादा भूख लग रही होती है और भूख की वजह से उसकी हालत ख़राब होने लगती है। कहानी फिर प्रेजेंट टाइम में आ जाती है, जहाँ पर उसकी स्टोरी सुनकर सब बहुत उदास हो जाते हैं और वो प्यारी सी लड़की उसको वो Umbrella दे देती है। जैसे ही उसको Umbrella मिलती है, उसके फेस पर फिर वैसी ही मुस्कुराहट आ जाती है, जैसे उसको दोबारा ज़िंदगी मिल गई हो। और अब हम देखते हैं कि बहुत साल गुजर चुके हैं और वो लिटिल बेबी बहुत बूढ़ा हो चुका है और उसने अपनी शॉप बना ली है जिसमें वो Umbrella सेल करता है। आज वो वही येलो Umbrella एक लिटिल बेबी को सेल कर देता है। लिटिल बेबी उससे Umbrella खुशी से लेती हुई जाती है, लेकिन वो टर्न होकर जब उस Umbrella की जगह पर एक और Umbrella लगाने लगता है तो वो मिरर में देखता है कि एक जेंटलमैन येलो Umbrella के साथ वहाँ से गुजर रहा है।
वो उसको फॉलो करने लगता है और उसके पीछे भागने लगता है, लेकिन अब उसकी उम्र गवारा नहीं कर सकती कि वो किसी के भी पीछे भाग सके। वो उसके पीछे ऐसे भाग रहा होता है जैसे कोई छोटा बच्चा अपनी पसंद की चीज़ लेने के लिए भाग रहा हो, लेकिन अचानक से वो गिर जाता है और जब वो अपनी नज़र उठाता है तो वो सिर्फ उसका वहम होता है। असल में वो उसके फादर नहीं होते और वो इसीलिए भाग रहा होता है कि शायद वो उसके फादर हैं। और हम देखते हैं कि अब वो लिटिल गर्ल उसकी लाइफ पार्टनर बन चुकी है, जो हर मुश्किल में उसका साथ देती है। असल में वो लिटिल बॉय आज तक अपने फादर को नहीं भूल सका। कहीं ना कहीं आज भी उसको इंतज़ार है कि उसके फादर वापस आएंगे। एक मुद्दत से पुकारा नहीं बाप कहकर, एक मुद्दत से हुआ ये लफ्ज़ रुखसत घर से। होप सो आपको ये मेरी मूवी पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।